गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमण हरि गोविंद बोलो। नंदलाला मुरली मनोहर, अपनी कृपा सदैव मेरे परिवार पर बनाए रखना और उन्हें हर बुरी नज़र से बचाना। जय हो कन्हैया लाल की।
माँ, हम हर रोज कृष्ण जी की पूजा क्यों करते हैं?
क्योंकि बेटा, इससे हमारे मन को शांति मिलती है।
लेकिन माँ, हम तो हर रोज इनकी पूजा करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे जीवन में शांति क्यों नहीं है? हम इतने गरीब क्यों हैं? हमें कभी भी अच्छा खाना खाने को नहीं मिलता। सभी लोग हमारी गरीबी का मज़ाक उड़ाते हैं।
ऐसा नहीं है रोमा बेटा, भगवान ने हर किसी को अलग बनाया है। किसी को छोटा, किसी को मोटा तो किसी को काला, गोरा और तो और किसी को अमीर और गरीब। लेकिन हमें कभी भी उनकी दी हुई चीज़ों में कमी नहीं निकालनी चाहिए। कम से कम हमारे पास सर छुपाने के लिए छत है, पहनने के लिए कपड़े और खाने के लिए दो वक्त का खाना। पर कुछ लोग तो इसके लिए भी तरसते हैं।
माँ, आप बिल्कुल सही कह रही हो। अब से हम कभी भी उनसे शिकायत नहीं करेंगे।
कम उम्र में अपने दोनों बच्चों को अपनी कही बात को इतनी जल्दी समझता देख वैदिका को काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। वैदिका बचपन से ही श्री कृष्ण की भक्त थी और हर रोज अपने बच्चों के साथ उनकी पूजा करती थी। ऐसे ही समय गुजरता है और अब जन्माष्टमी आने वाली थी। जन्माष्टमी के उत्सव को लेकर हर जगह चारों तरफ़ तैयारियाँ चल रही होती हैं।
हर तरफ़ इतनी तैयारी क्यों चल रही है? अभी तो दिवाली आने में काफ़ी समय है।
अरे बुद्धू, ये तैयारी दिवाली की नहीं, बल्कि जन्माष्टमी की है। ठीक कहा ना माँ?
हाँ रोहित बेटा, बिल्कुल ठीक कहा तुमने। तुम दोनों को पता है, इस दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, इसलिए हर कोई इस दिन को बड़ी धूमधाम से मनाता है। इस दिन लोग अपने घरों को सजाते हैं, भगवान श्री कृष्ण के लिए गीत गाते हैं और उनकी मनपसंद खीर भी बनाते हैं।
वाह खीर! माँ, इसका मतलब तुम भी हमारे लिए खीर बनाओगी ना?
तुमने दो साल पहले एक बार खीर बनाई थी और उसके बाद आज तक कभी नहीं बनाई, लेकिन उसका स्वाद आज भी मेरी ज़ुबान पर है। बोलो ना, तुम जन्माष्टमी पर हमारे लिए खीर बनाओगी ना?
हाँ बच्चों, मैं जन्माष्टमी पर ज़रूर खीर बनाऊँगी।
वैदिका ने अपने दोनों बच्चों से जन्माष्टमी पर खीर बनाने का वादा तो कर दिया था, लेकिन ये वेदिका को भी नहीं पता था कि वो जन्माष्टमी पर खीर कैसे बनाएगी।
क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा है। जन्माष्टमी में बस तीन दिन रह गए हैं और घर में बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं। अब मैं भगवान श्री कृष्ण के भोग और बच्चों के लिए खीर का इंतज़ाम कहाँ से करूँ?
क्या हुआ वेदिका? ये खुद से क्या बातें कर रही हो? वेदिका शंकर को सारी बात बताती है जिसे सुन शंकर। अरे तुम परेशान मत हो। इस साल सुनने में आया है कि हमारा फैक्ट्री मालिक जन्माष्टमी पर हर किसी मजदूर को सौ रुपए देगा। सौ रुपए में तो आराम से दूध चीनी आ जाएगी और तुम जन्माष्टमी के लिए खीर बना देना।
शंकर की बात सुन वेदिका को थोड़ा सुकून मिलता है, जहाँ जन्माष्टमी के लिए आसपास के अमीर लोग अपने पूरे घर को किसी दुल्हन की तरह फूलों में सजा देते हैं, साथ ही जन्माष्टमी के लिए तरह तरह के पकवान और मिठाइयाँ बनवाते हैं, वहीं बेचारी वेदिका का घर अभी भी बिल्कुल सूना ही था।
माँ, देखो ना, सब लोग कितनी तरह तरह के पकवान बना रहे हैं, अपने घर को सजा रहे हैं, लेकिन हम तो बस यहाँ बैठे हुए हैं। क्या हम सब ये नहीं करेंगे?
इन सब लोगों के पास काफ़ी पैसा है, इसलिए ये हँसी खुशी अच्छे तरीके से जन्माष्टमी के त्योहार की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन ये सब करने के लिए हमारे पास इतने पैसे नहीं है।
माँ, मेरे पास एक आइडिया है। हम लोग बिना पैसों के भी जन्माष्टमी के लिए अपने घर को अच्छे से सजा सकते हैं।
कैसे रोमा बेटा?
जो तुम मुझे चीज़ खाने के लिए दो रुपए देती हो ना, वो मैं कुछ दिनों से जमा कर रही हूँ और मेरे पास पूरे बीस रुपए हो गए हैं। मैं और रोहित और बीस रुपए का दुकान से गुब्बारे खरीद कर ले आएँगे और हमारे घर के पीछे जो जंगल है वहाँ से कुछ तरह तरह के फूल मिलते हैं। हम वहाँ से फूल तोड़ेंगे और इन चीजों से अच्छे से अपने घर को सजाएँगे।
मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरी नन्ही सी गुड़िया इतनी समझदार है।
वेदिका घर के पीछे वाले जंगल से तरह तरह के फूल तोड़कर उन्हें इकट्ठा करती है। वहीं दोनों बच्चे दुकान से गुब्बारे लाकर उसे फुला देते हैं और अब तीनों मिलकर फूल और गुब्बारों से अच्छे से घर को सजाते हैं। वहीं वेदिका घर के आँगन में गुब्बारे से अच्छे से लिपाई भी कर देती है और अब उनका घर भी काफ़ी सुंदर लग रहा होता है।
बिना ज़्यादा पैसे खर्च करे भी हमारा घर कितना सुंदर लग रहा है। अब तो बस जन्माष्टमी का इंतज़ार है।
पूरा परिवार बेसब्री से जन्माष्टमी का इंतज़ार करता है। जन्माष्टमी के दिन वेदिका सुबह सुबह उठकर भगवान की पूजा पाठ करके जन्माष्टमी का निर्जला व्रत रखती है और अब वही अपने पति के दिए हुए सौ रुपए की खीर बनाने का सामान लेने के लिए जाती है। लेकिन जन्माष्टमी के होने की वजह से खीर बनाने की सारी चीज़ अब दुगने दामों पर बिकने लगी थी।
साठ रुपए का सिर्फ़ हाफ़ लीटर दूध और चालीस रुपए की इतनी सी चीनी, इतने से दूध और चीनी में तो बस थोड़ी सी ही खीर बन पाएगी।
कम सामान से वैदिका थोड़ी ही खीर बनाकर भोग के लिए भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के सामने रख देती है कि तभी बाहर हांडी उत्सव शुरू हो जाता है, जिसे देखने के लिए सभी लोग बाहर चले जाते हैं। तभी वेदिका की पड़ोस में रह रही उसकी अमीर घमंडी पड़ोसन शालिनी देखती है कि उसने जो बाहर आँगन में जन्माष्टमी के लिए मिठाइयाँ बनवाई हैं, उन्हें दो बहुत बूढ़े आदमी औरत खा रहे हैं, जिन्हें देख शालिनी उनके पास गुस्से में जाती है।
ओए बुड्ढा बुड्ढी, ये मिठाइयाँ मैंने तुम लोगों के खाने के लिए नहीं, बल्कि जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण के लिए बनाई हैं।
अरे चार दिनों से एक भी अन्न का दाना पेट में नहीं गया है। भगवान के लिए कुछ खाने के लिए दे दो।
अगर इतना ही खाने का शौक है तो रास्ते में भीख मांग कर खाओ। जाओ, निकलो अब यहाँ से।
शालिनी उन दोनों को धक्के मारकर अपने आँगन से भगा देती है, जिसे देख वेदिका जल्दी से उनके पास जाती है।
आप ठीक तो है ना? बिटिया, चार दिनों से हमने कुछ भी नहीं खाया है। बहुत जोरों की भूख लगी थी, इसलिए वहाँ से थोड़ी सी मिठाई खा ली, पर उन्होंने हमें बहुत सुनाया।
ये अमीर लोग सिर्फ़ नाम के ही अमीर होते हैं, दिल तो इनका हमसे भी ज़्यादा गरीब होता है। आप मेरे साथ मेरे घर चलिए।
वेदिका उन दोनों को अपने घर ले जाती है, जिसके बाद वेदिका भगवान कृष्ण के सामने रखी हुई खीर में से थोड़ी थोड़ी खीर निकालकर उन दोनों को खाने के लिए दे देती है।
बाबा, मेरे घर पर खाने के लिए फ़िलहाल बस ये खीर ही है। जानती हूँ थोड़ी है, लेकिन आप इसे खा लीजिए।
खिलाने वाले का तो बस दिल बड़ा होना चाहिए, ये खीर भी हमारे लिए काफ़ी है।
इतना कहकर वो दोनों बूढ़ी औरत और आदमी उस पूरी खीर को खा जाते हैं। थोड़ी और खीर खाने को मिल सकती है क्या?
जी बाबा,
वेदिका उन कटोरी को लेकर जाती है और उसके अंदर खीर डालने लगती है।
ये मेरे और उनके हिस्से की खीर थी, पर इन अम्मा और बाबा ने तो चार दिनों से कुछ भी नहीं खाया है। मैं और ये तो भूख बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन इस उम्र में इनसे कैसे भूख बर्दाश्त होगी?
वेदिका अपने और अपने पति के हिस्से की खीर ले जाकर उन दोनों को दे देती है और देखते ही देखते वो लोग उस खीर को भी पूरा खा जाते हैं।
बिटिया, थोड़ी और खीर मिल सकती है क्या? तूने बहुत स्वादिष्ट खीर बनाई है।
अब बस दोनों बच्चों के हिस्से की ही खीर रखी है। बच्चों का काफ़ी समय से खीर खाने का मन था, लेकिन मैं इस तरह इन्हें मना भी तो नहीं कर सकती।
वेदिका बिना कुछ सोचे समझे अपने दोनों बच्चों के हिस्से की खीर भी उन दोनों को खिला देती है। बिटिया, क्या थोड़ी और खीर मिल सकती है?
बाबा, मैंने बस इतनी खीर बनाई थी, अब खीर खत्म हो चुकी है।
एक बार बेटा बर्तन तो देख, क्या पता उसमें थोड़ी खीर और बची हो।
उस बूढ़ी औरत के कहने पर वेदिका जैसे ही खीर का बर्तन खोलती है तो देखती है कि उसके अंदर अभी ढेर सारी खीर बची हुई है।
ये क्या? ये बर्तन तो अभी खाली था, फिर ये इसके अंदर अचानक खीर कैसे आ गई? लगता है उसे टाइम मैंने ध्यान नहीं दिया होगा।
वेदिका बार बार उस बूढ़े आदमी और औरत को खाने के लिए खीर देती रहती है, लेकिन इतनी बार खीर देने के बाद भी बर्तन यूँ ही खीर से भरा रहता है।
इतनी देर से खीर दे रही हूँ, लेकिन ये खीर है कि खत्म ही नहीं हो रही।
बिटिया, अब हमारा पेट भर चुका है, अब हम जा रहे हैं।
जैसे आज तुमने हम भूख से पीड़ित लोगों का पेट भरा है, वैसे ही भगवान तुम्हें कभी भूखा नहीं सुलाएगा।
इतना कहकर वो बूढ़ी औरत और आदमी वहाँ से चले जाते हैं। तभी दही हांडी का उत्सव देखकर वेदिका के दोनों बच्चे भी घर आ जाते हैं।
माँ, बहुत जोरों की भूख लग रही है, जल्दी से खीर दो ना।
वेदिका अपने दोनों बच्चों को खीर देने के लिए जैसे ही खीर का बर्तन खोलती है तो देखती है कि वो बर्तन पूरा का पूरा खीर के बजाय सोने के सिक्के, हीरे और जेवरात से भरा हुआ है।
अभी थोड़ी देर पहले इस बर्तन में बार बार खीर आ रही थी और अब सोना और हीरा है। कन्हैया, अब तुम ही मेरी मदद करो।
वेदिका हाथ जोड़कर भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के सामने खड़ी हो जाती है कि तभी भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति में से सुनहरी रोशनी निकलती है और साक्षात भगवान श्री कृष्ण और राधा वेदिका के सामने प्रकट होते हैं।
चिंता मत करो वेदिका, ये तो तुम्हारी अच्छी कर्मों का फल है। जिन बूढ़ी औरत और आदमी को तुमने बिना किसी स्वार्थ के, बिना अपने परिवार के बारे में सोचे, उनकी और अपने हिस्से की खीर खिलाई, वो हम ही थे।
आज मेरे जन्मदिन के इस उत्सव पर मैं और राधे कई लोगों के घरों में खाने की मदद मांगने के लिए गए, लेकिन किसी ने भी हमारी सहायता नहीं की। वो तो बस मेरी पूजा करके मेरी प्रतिमा को ही भोग लगाना चाहते हैं, किसी की मदद करना नहीं चाहते। पर तुम ऐसी नहीं हो, इसलिए ये हमारा वरदान है।
जन्माष्टमी पर साक्षात राधा कृष्ण मेरे घर पर खीर खाने के लिए आए, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। भगवान कृष्ण और राधा मैया, अगर मुझसे कोई भूल हो गई हो तो मुझे माफ कर देना।
भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी वेदिका और उसके पूरे परिवार को आशीर्वाद देते हैं और वहां से चले जाते हैं, जिसके बाद अब पूरा परिवार भगवान श्री कृष्ण और राधा मैया के आशीर्वाद से हंसी खुशी अपनी जिंदगी जीता है।